हेलो, मैं doctor Nishi, senior IVF specialist from Prime IVF. मेरे पास पेशेंट आते हैं, बोलते हैं कि मैडम हमारा ब्लास्ट ट्रांसफ़र हुआ था, सब कुछ सही था, इसके बाद भी हमारा IVF Fail हो गया है। तो मैं उनको बताना चाहूँगी कि जो IVF का प्रोसेस है उसमें कैसी भी गारंटी नहीं है। कोई आपको नहीं कह सकता कि हंड्रेड परसेंट आपका सक्सेस हो जाएगा, ये केवल हम ट्राई कर सकते हैं। तो आपका अगर एक IVF Fail हो गया है तो आपको निराश होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सेकंड और थर्ड IVF पे जाना चाहिए ताकि आपका जो सक्सेस रेट है वो इंक्रीज हो सके। पर फिर भी हम वो कारण जानना चाहेंगे कि आपका IVF क्यों फेल हुआ। कई बार क्या होता है कि आपको पता होता है कि आपका गुड क्वालिटी ब्लास्टोसिस्ट ट्रांसफ़र किया गया है, पर जब हम देखते हैं तो जो एग होता है और स्पर्म होता है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है ब्लास्ट बनाने के लिए। तो स्पर्म जो होता है उसको तो हम इक्सी करके अच्छा मार्फोलॉजिकल स्पर्म ले सकते हैं, पर जो एग है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है क्योंकि एग की क्वालिटी हम नहीं चेंज कर सकते। अक्सर मैंने देखा है कि जब पाँच छः साल शादी के हो जाते हैं उसके बाद ही वो IVF पे पेशेंट जाता है। तब तक उसके जो एएमएच लेवल होता है, मतलब कि ओवेरियन रिजर्व, वो कम हो जाता है। मैंने अपने पिछले video में कई बार बताया है कि लेडीज़ में लिमिटेड नंबर ऑफ एग होते हैं जो कि बर्थ के समय ही डिसाइड हो जाते हैं, और जब उनका मिनार्के होता है, पीरियड्स आना शुरू होते हैं, तो एक एक करके उनके एग डिप्लीट होने लगते हैं, कम होने लगते हैं। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है एग की संख्या कम होने लगती है, एएमएच कम होने लगता है, ओवेरियन रिजर्व कम होने लगता है। तो इसके बाद आपको स्टिमुलेशन के इंजेक्शन्स देके आपके जो एग निकाले जाते हैं वो आपके फोर या फाइव जो भी हमें मिलते हैं उसमें स्पर्म इक्सी करके हम एम्ब्रियो बनाते हैं। पर कई बार क्या होता है कि जो एम्ब्रियो होता है वो ब्लास्ट तो बन जाता है और दिखने में भी ठीक होता है जो हम लैब में देखते हैं, पर वो अरेस्ट हो जाता है जब हम यूट्रस में डाल देते हैं। जब इम्प्लांट होने में वो सक्सेस नहीं हो पाता तो आपका IVF Fail हो जाता है। इसी तरह से अगर आपके यूट्रस में भी कोई प्रॉब्लम है उसकी वजह से भी आपका जो IVF है वो फेल हो सकता है। तो आप पूछेंगे फिर क्या करना चाहिए, तो मैं तो आपको यही बोलूँगी कि आप सेकंड IVF पे जाएं। एएमएच इम्प्रूव करने की कुछ मेडिसिन्स होती हैं वो आप ले सकते हैं, या फिर अगर आपका एएमएच बहुत ही लो है तो आप डोनर एग ले सकते हैं। और अगर आप डोनर एग नहीं लेना चाहें तो एक पुलिंग ऑफ एग, यानी कि आपके दो या तीन बार हम उस साइड पिकअप करेंगे, ओवम पिकअप करेंगे और उसके बाद आपके जो सबसे अच्छे ब्लास्ट बने होंगे वो ही हम आपके इम्प्लांट करेंगे।
और यूट्रस की जो एबनॉर्मलिटी है उसको भी हम वापस से स्टडी करेंगे। अगर आपके रिकरेंट फेलियर हो रहे हैं तो हमें हिस्टेरोस्कोपी करनी पड़ेगी, इसके अलावा थ्री डी पेल्विस करना पड़ेगा ताकि हम देखें कि आपका यूट्रस का जो कैविटी है वो सही है या नहीं है, जो आपकी लाइनिंग बन रही है वो up to the mark eight M M तक बन रही है या नहीं बन रही, उसमें ब्लड फ्लो कैसा है, क्यों नहीं इम्प्लांट हो पाया आपका ब्लास्टोसिस्ट। और ये सब सही होने पर भी कई बार हमें पीजीडी, पीजीएस भी करना पड़ता है। फिर हमें ये देखना पड़ता है कि एम्ब्रियो में कोई क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी यानी कि कोई जेनेटिक डिफेक्ट तो नहीं है जिसकी वजह से हमारा एम्ब्रियो आगे नहीं चल पा रहा है, IVF fail हो रहा है। इससे संबंधित आपका कोई भी क्वेश्चन हो या आप कोई भी जानकारी चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं या कॉल करके पूछ सकते हैं। धन्यवाद।